Hello everyone, welcome back to our channel. मैं हूं आपका दोस्त Amit Sharma और आप देख रहे हैं natural body aesthetics. तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैंने अपने चैनल में आपके सामने वर्कआउट वीडियोस भी लेकर आया हूं, न्यूट्रिशन के बारे में भी आपको बहुत ज़्यादा बताया है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी जैसे कि हार्ट के रिलेटेड, ब्रेन के रिलेटेड, या फिर स्किन केयर के रिलेटेड, hair care के रिलेटेड और या फिर आपकी बोन्स के रिलेटेड कभी मैंने बात नहीं की। तो दोस्तों, इन्हीं सब में से मैं एक चीज़ आज आपके सामने लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अपनी फुल hair care routine कि मैं अपने हेयर्स में क्या-क्या यूज़ करता हूँ। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारे कुछ टीम एनबीए के मेंबर्स होंगे या उनके कोई फ्रेंड्स होंगे जो अक्सर अपने हेयर्स में या तो वैक्स यूज़ करते हैं, या तो जेल यूज़ करते हैं, या तो ड्रायर यूज़ करते हैं। और मैं आपको बता दूं, इन सब चीज़ों की वजह से जो आपकी हेयर ग्रोथ होती है उस पर भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है और साथ ही साथ जो आपकी हेयर में अच्छी तरह से ग्रोथ होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाती और आपके बाल बिल्कुल ड्राई ड्राई लगते हैं, जो शाइन आनी चाहिए आपके बालों में वो बिल्कुल कम हो जाती है। तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप जेल या वैक्स या ड्रायर यूज़ करते हो तो या तो थोड़ा कम यूज़ कर दो सबसे पहले तो, और दूसरी चीज़ ये कि अगर यूज़ करते भी हो तो अपने हेयर्स को दोबारा ठीक करने के लिए अपने बालों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ऑयलिंग करना, जो कि अक्सर आजकल बहुत कम लोग ही ऑयल लगाते हैं अपने बालों में, उनको अच्छा नहीं लगता ऑयल लगाना। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपको कुछ ना कुछ टाइम निकाल कर हफ्ते में दो बारी तो कम से कम ऑयलिंग करनी चाहिए, अच्छे से अपने बालों में मसाज करनी चाहिए, जिससे जो आपके हेयर्स की ग्रोथ होगी वो भी इंक्रीज़ होगी और साथ ही साथ आपके हेयर्स में एक अलग तरह से शाइनेस आएगी। सो दोस्तों, जो मैं यूज़ करता हूँ, एक्चुअली मैं थ्री वीक्स से यूज़ कर रहा हूँ इस ब्रांड को, जिसका मैं ऑयल भी यूज़, यूज़ करता हूँ, शैम्पू भी यूज़ करता हूँ और साथ ही साथ जो मैं अपनी बॉडी में मसाज करता हूँ उसके लिए भी मैं इसी ब्रांड का ऑयल यूज़ करता हूँ। मेरे को लगभग थ्री वीक्स हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए। और ये मैं आपको बता दूँ कि ये फास्टेस्ट ग्रोइंग जो आयुर्वेदिक ब्रांड है वो इंडिया का है और साथ ही साथ ये आपको टॉक्सिक फ्री है, केमिकल फ्री है, प्योर और सेफ नेचुरल है। और जो प्रोडक्ट है वो है ये upakarma का ओनियन हेयर ऑयल। सबसे पहले हम इससे मसाज करेंगे। सो, जैसे कि आपको पता है कि जो मसाज है वो अगर हम अपने माँ के हाथों की मसाज करें तो उससे अच्छी मसाज कहीं नहीं है। सो, मैं ये अपनी मॉम से मसाज कराऊंगा अभी जाकर। तो चलते हैं और मसाज कराते हैं।
सो गाइस, इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं red onion seed oil, black seed oil, argan oil, rose hip oil, macadamia nut oil, castor oil, amla extract, bhringraj extract, neem oil, virgin coconut oil, hibiscus oil, peppermint oil, lavender oil, jojoba oil, sweet almond oil. तो इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स यही प्रेजेंट हैं और इसको लगभग हम कोई जेंटली मसाज करेंगे कम से कम दस मिनट तक, पाँच दस मिनट तक। उसके बाद हम इसको टोटली चार से पाँच घंटे ऑयल में लगे रहने दूंगा बालों में। उसके बाद हम इसको वॉश करेंगे। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपने हेयर्स में oil massage पूरी कर ली है और अब मैं ऐसे ही वेट कर रहा था नहाने से पहले कि अच्छे से ऑयल पूरे हेयर्स में लग जाए, तो मैंने सोचा तब तक मैं अपने लेग्स की मसाज कर लेता हूँ। तो लेग्स की मसाज के लिए मैं मेनली सरसों का तेल यूज़ करता हूँ, लेकिन बीच बीच में मैं बादाम रोगन ऑयल भी यूज़ कर लेता हूँ मसाज के लिए। सो गाइस, ये upakarma का ही badam rogan oil है जो मैं यूज़ करूँगा अभी लेग्स की मसाज में। और उसके बाद थोड़ा टाइम भी बीत जाएगा, तो उसके बाद हम सिंपली अपने हेयर्स को वॉश करेंगे शैम्पू के साथ, और वो भी मैं आपको बताऊंगा कि मैं कौन सा शैम्पू यूज़ करता हूँ अपने हेयर्स के लिए। सो गाइस, अभी मेरे को लगभग दो से तीन घंटे हो गए हैं बालों में ऑयल लगाए हुए और अब टाइम हो गया है मेरा नहाने का। तो दोस्तों, जो मैं हेयर्स के लिए शैम्पू यूज़ करता हूँ वो भी मैं upakarma का onion shampoo ही यूज़ करता हूँ। और जैसे कि आपको पता है हमारे हेयर्स के लिए विटामिन एच बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन हेयर, उसको बायोटिन भी बोलते हैं, वो इसके इंग्रेडिएंट्स में प्रेजेंट है। विटामिन ई भी इसके इंग्रेडिएंट्स में प्रेजेंट है और साथ ही साथ इसमें चार पांच किस्म के जो ऑयल हैं, वनीला ऑयल, ब्राह्मीण ऑयल, आंवला ऑयल, सारे इसके अंदर, भृंगराज ऑयल, सारे इसके अंदर प्रेजेंट हैं। और ये काफ़ी मेरे को अच्छा शैम्पू लगा, इसको भी मैं थ्री वीक से यूज़ कर रहा हूँ। और इसमें क्या होता है कि जब भी मैं ये शैम्पू लगाऊंगा अच्छे से बिल्कुल बाल सिल्की कर देता है, कोई भी बालों में डैंड्रफ नहीं रहता और जो बाल की जो स्ट्रेंथ है और जो शाइनेस है वो बरकरार रहती है। सो दोस्तों, ये मैं तीन चीज़ें यूज़ करता हूँ। सबसे पहले upakarma का ही हेयर ऑयल, उसके बाद मैं बीच बीच में कभी कभी मसाज करने के लिए मैं upakarma का badam rogan oil यूज़ करता हूँ और शैम्पू में भी मैं upakarma का ही ओनियन हेयर शैम्पू यूज़ करता हूँ। तो दोस्तों, चलते हैं अभी नहाने के लिए, उसके बाद मैं आकर मैं आपसे मिलता हूँ।
So N B family, मैं नहाकर अभी तैयार हो गया हूँ और मैंने शैम्पू भी कर लिया है। सो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये मेरे को प्रोडक्ट्स मैं इनको कम से कम कोई तीन हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ और मेरे को ये काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स लगे हैं। और इस प्रोडक्ट्स की मेन बात ये है कि एक तो ये टॉक्सिन फ्री हैं, केमिकल फ्री हैं। दूसरी चीज़ ये फास्टेस्ट ग्रोइंग ayurveda कंपनी है इंडिया की। और तीसरी चीज़ मेन ये है कि इसमें कोई मतलब क्रुएल्टी फ्री प्रोडक्ट्स हैं, किसी भी एनिमल पे टेस्ट नहीं किया गया इनमें से कोई भी प्रोडक्ट। और साथ ही साथ इसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट्स एनिमल्स ओरिजिन से नहीं लिया गया है, बिल्कुल वेगन है। और दोस्तों मेन चीज़ ये है कि जैसे कि मैंने आपको अपनी आज hair care routine दिखाई, तो इसके साथ साथ मेन इंपॉर्टेंट आपकी न्यूट्रिशन भी है। अगर आपका न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है तो आपके हेयर्स की ग्रोथ अच्छे से नहीं होगी, तो आपको न्यूट्रिशन भी अच्छा रखना है और ख़ासकर आपको मल्टीविटामिन्स पे ज़्यादा ध्यान देना है और साथ ही साथ प्रोटीन, कार्ब्स और फैट्स तीनों लेने हैं। और अगर आप फैट्स लोगे तब भी आपका टेस्टोस्टेरोन बूस्ट होगा, उससे भी आपकी हेयर ग्रोथ होगी। और मेन चीज़ दोस्तों मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको ये प्रोडक्ट्स लेने हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। और साथ ही साथ मुझे ये अभी तक के फाइनेस्ट प्रोडक्ट्स लगे, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अभी भी अपने हेयर्स को वॉश किया तो आप देख सकते हो इनकी शाइन और काफ़ी ज़्यादा ये स्मूथ और सॉफ्ट हो गए हैं। सो आप भी ज़रूर ट्राई कर सकते हो। और मेन चीज़ ये है कि अपनी लाइफ को बैलेंस करो, balance your life with nutrition as well as आप hair care routine भी साथ साथ रखो। सो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए thank you, be healthy and don't do drugs.